आज मौसम काफी ठंडा है और हवाय चल रही है ठंडी ठंडी हवाय तो मैंने आज कबुतर को खोल दिये तौर का दिन है संटे का तिन है और यह एक जंगली कबुतर है जो बैठने के कोशिच कर रहा था और अड़ गया मेरी वज़ा से खेरी जंगली कबुतर रेन के साथ आते रहते हैं यह नई बात नहीं है तो आज मौसम पहले देख लिए काफी जबरदस्त मौसम है यह शिक्रा टाइप कर जू परिंदा यह भी कूँ रहे हावा बहुत तेज चल रही है कबुतर के स्पीड से आपको अंदाजा होगा होगा साथ सहोंगो यह हीद्दाब क्लाऊड मैं हवा यह ने फ्ली क्लाऊड में हमढ़िगे तक अंदर है वा काफी तेज चल रही है पैवा क्थ टेज़ चल रही है हवा की हीओ प्र गुटर को अ मारा के साथ अपके अपडेट भी श्यार करेंगे जो कबुतर देमार है असकी औ लग रहे हैं कि मौसम बहुत अच्छा है ये एक पठ्ठा है जो बोड रहा है और डॉग्स ने भी अपना कमाल लिखाना शुरू करती है वो भी देख रहे नीचे ये दो बास पेर है अड़ो पे आया हुआ है बाकी कबुतर आप चेक कर सकते हैं दाने पे तूट पड़े हैं क्योंकि ठंड है और टंड में दाने का मज़ा है कुछ अलग होता है तो अभी आपके साथ विमार कबुतर के अपडेट शेयर करते हैं तो फ्रेंड्स ये वो विमार कबुतरे है इसको दवाई अभी भी मैंने लगाई है मतलब रात को और ये इसकी आंक का आंक है उसकी का लाफ़ रही है तो इसको में पकड़ के बाहरी चौड़ देते था कि कबुतर के साद्ड ना बानी उठाएं तो यह मैंने इसको कोट है कि शेयर कर लेता है यह सामने है wow मैंने कौल दिये है यह बार जो पहला है इसके बीचे कबुतर भी लगती है यह जूम कर दो हमuuuu बिल्कुल बजायर तो बिल्कुल ठीक है थोड़ी से इसक्यां काईश हुए बाकी बाकी तो ठीक लग रहा है पानी पीने चार है पानी पीले तो अच्छी बात है और शिकरे ने अपने कमाल देखाना शुरू करती है कबुतर सारे ओड़ गए यह आप चेक कर सकती है हाई फ्लायर आप देखें यह उपर दो कबुतर एक बैट गया है और एक उड़ रहा है यह बहुत लंबा उड़ता है लेकिन आज दुआ करते है कि नीचे आजाए जिल्दी से और फ्रेंड्स यह कुछ कबुतर थे आपके साथ यह कबुतर में पानी पीने चार है पानी पी है बेमार जो है और एक यह जोगी कबुतर है दो बाद यह बहुत अच्छा कबुतर है अच्छी कौलिटी कबुतर है यह जंगली कबुतर है जिसके पान में मैंने रिंग डाली हुई थी इसको मैंने पकड़ा है तो यह इधर आता रहता है रेकिन इसने ब्रीट कहीं और कि इसके बच्चे हैं यहां से खा लेता है और फिर वापस चला जाते हैं मैं इसको तंग नहीं करता ना इसको पकड़ता हूं बस मैंने इसको अपनी रिंग डाल दिया ताकि मुझे इसका आइडिया हो कि यह मेरा वाले कभूतर है यह ब्लैक कभूतर का शॉप भी आप कर सकते जंगलियों का एक नर मेरे पास भी है मेरे गर का पठह है चोटा बच्चा मेरे साथ बड़ा हुआ है इसको पाला है यह भी आप चेक करें बहुत ही आउट क्लास पठह है अब ही जवान हो गया इससाथ यह दो बास चेक करें यह मुझे बहुत पसंद है अभी एक ये पठ्था में तयार कर रहा हूँ ये भी जंगलियों में से निकला हुआ है बहुत ही आउट क्लास पठ्था है मतलब ये ऐसा कबुतर है कि बैठने वारे कबुतरों में नहीं है कि ये किसी के कर बैठ जाया और इसके स्ट्रेंडिंग पोजिशन तो आपने देख हैं और आपके साथ मिलेंगे कर इतने ही वीडियो के साथ तक तक के भी है अल्ला हाफिस